Self-identity का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Self-identity का मतलब होता है स्वयं की पहचान, आत्म पहचान या खुद की पहचान। यानी कि जब आप खुद की या स्वयं की पहचान कर लेते हैं, यानी कि पहचान करने का मतलब है कि आप अपने आप को जितना जान लेते हैं, आप किस प्रकार के इंसान हैं, आपकी पर्सनैलिटी यानी आपका व्यक्तित्व कैसा है, आप में क्या यूनिकनेस है, या आप अपने पर्सनल जो रिलेशंस हैं उनमें किस तरीके से आप कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, क्या आपकी रिलेशनशिप्स हैं, कैसी रिलेशनशिप्स हैं, यानी कि आप अपने आप में कैसे इंसान हैं, उसको Self-identity कहा जाता है, यानी कि खुद की पहचान या आत्म पहचान। तो इसके बारे में अगर आप और डिटेल से पढ़ना चाहते हैं तो आपकी वीडियो की स्क्रीन पर और डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप पढ़ सकते हैं और इसको और बेहतर तरीके से आप समझ सकते हैं।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।